सब्सक्राइब कीजिए theperfectclasses channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट video सबसे पहले देखने के लिए।
फ्रेंड्स, आप सभी का आपके चैनल theperfectclasses में स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की assesment2 है बच्चों, ये assesment2 की worksheet है class6 की, सब्जेक्ट SOCIAL SCIENCE है। 31 August 2021 की worksheet है। तो स्टार्ट करते हैं। Darken the circle of the correct answer of the following question. निम्नलिखित प्रश्नों के सही उत्तर के सामने गोले को काला कीजिए। और each question has one one marks. तो स्टार्ट करते हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर 1 देखते हैं। In how many days does the moon move around the sun? चाँद पृथ्वी का एक चक्कर कितने दिन में पूरा करता है? तो 30, 27, 29, 28। तो बच्चों 27 डेज में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 है, who was the first astronaut to step on the surface of the moon? चंद्रमा की सतह पर कदम रखने वाला जो पहला अंतरिक्ष यात्री था वो कौन था? Kalpana Chawla, Newton, Neil Armstrong, none of these. तो वो था नील आर्मस्ट्रॉन्ग। तो इस पर हमने सर्कल कर दिया है, आपको ऐसे ही सर्कल करना है बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर 3 है, how many times can you see full moon night in a moon? आप एक महीने में कितनी बार पूर्णिमा को देख सकते हैं? मतलब पूरे चाँद वाली जो रात होती है फुल मून नाइट, उसे कितनी बार देख सकते हैं? 1 2 3 4, तो 1, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 4 है, which of the following goods make Kerala an attractive place for traders? कौन सी वस्तुएँ केरल को व्यापारियों के लिए आकर्षक बनाती हैं? राइस, चावल, स्पाइसेस, मसाले, वीट, गेहूँ, कॉटन, कपास। तो स्पाइसेस, ठीक है, इस पर सर्कल कर लेंगे। अब answer the following question, question answer देखते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों को उत्तर दीजिए। ये 2 मार्क्स का है, ठीक है। Question number 5, write the dates of full moon night and new moon night of this month. इस महीने की पूर्णिमा तथा अमावस्या की तिथि लिखिए। तो हम लिख देंगे 8 अगस्त को बच्चों न्यू मून, ठीक है, अमावस्या, और 22 अगस्त को फुल मून पूर्णिमा, ठीक है। आप क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं, what do you understand by satellite? आप उपग्रह से क्या समझते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा a natural object that moves round a bigger object in space. अंतरिक्ष में एक बड़े ऑब्जेक्ट के बड़े, अ, पिंड के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पिंड को, एक प्राकृतिक पिंड को उपग्रह कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 देख लेते हैं हम। ये भी 2 मार्क्स का था। अब क्वेश्चन नंबर 7 भी 2 मार्क्स का ही है, सामने मार्क्स भी लिखे हुए हैं इसके। क्वेश्चन नंबर 7 है बच्चों, why is the earth is called a blue planet? Earth जो है पृथ्वी, उसे नीला ग्रह क्यों कहा जाता है? तो इसका हम आंसर लिख देंगे, more than 70% of the earth is covered with water. इकहत्तर प्रतिशत से भी अधिक जो हमारी पृथ्वी है वो पानी से ढकी हुई है। Hence it is known as the blue planet, इसलिए इसे ब्लू प्लेनेट नीला ग्रह कहा जाता है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं, ये 3 मार्क्स का है। इसमें fill in the blanks, blanks को फिल करना है। The earth is the यहाँ आएगा third, third nearest planet to the sun. हमने वर्कशीट में पहले भी पढ़ा था कि पृथ्वी सूर्य से तीसरा सबसे पास का ग्रह है, पहले बुध है, फिर शुक्र है, फिर पृथ्वी है, तो थर्ड नंबर पर है। In size it is the fifth largest planet, और आकार में ये पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है, तो यहाँ पर आ जाएगा fifth. It is slightly flattened at the poles, और ये ध्रुवों पर से थोड़ी सी चपटी है, तो यहाँ लिख देंगे हम पोल्स। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर 9 है, describe any 3 geographical features of Ladakh. हमें लद्दाख की किन्हीं 3 भौगोलिक विशेषताओं का वर्णन करना है, तो हम लिख देंगे बच्चों लद्दाख, यहाँ पर आप पॉइंट भी डाल सकते हैं, ठीक है, फर्स्ट सेकंड थर्ड ऐसे करके भी लिख सकते हैं। फर्स्ट है Ladakh consist mainly of high plains. Ladakh जो है वो ऊंचे, अ, जो धरातल हैं उनसे मिलकर बना है, ठीक है, मुख्य रूप से उसमें ऊंचे धरातल हैं। इट हैज़ डीप वैलीज, इसमें गहरी घाटियां हैं। In southern east Ladakh lies Rupsu, और इसके दक्षिणी पूर्व में, लद्दाख के दक्षिणी पूर्व में रुपसू पड़ता है। तो ये 3 थे ज्योग्राफिकल फीचर, बस इतने बहुत हैं आपके लिए। 3 मार्क्स का है तो छोटे ही लिखेंगे, 3 पॉइंट्स दे देंगे या 3 सेंटेंसेस लिख देंगे 1 2 3 करके। क्वेश्चन नंबर 10 है 4 मार्क्स का, क्या है, how do geographical and historical factors make people life diverse. भौगोलिक तथा ऐतिहासिक कारक किस प्रकार लोगों के जीवन को विविधतापूर्ण बनाते हैं, तो इसका आप आंसर लिखेंगे Historical factor influence our tradition, culture and civilization, and geographical factor influence the food we eat, the clothes we wear, etc. जो यहाँ पर बात हो रही है बच्चों, जो ऐतिहासिक कारक हैं वो तो हमारी परंपरा को, हमारी सभ्यता संस्कृति को प्रभावित करते हैं, और जो भौगोलिक कारक होते हैं वो हमारे कपड़ों को, जो हम पहनते हैं, जो हम खाना खाते हैं, इन आदि चीज़ों को प्रभावित करते हैं। Thus geographical and historical factor make people life diverse. और इस प्रकार भौगोलिक और ऐतिहासिक कारक लोगों के जीवन को विविधतापूर्ण बनाते हैं। तो आपकी वर्कशीट कंप्लीट हो गई। मिलते हैं नेक्स्ट video में। ओके, video अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। Thanks for watching.